नमस्कार दोस्तों, rhea चक्रवर्ती जो कि आपको पता ही है कि सुशांत सिंह राजपूत मामले में किस तरीके से इन्वॉल्व है और सुशांत सिंह राजपूत की गर्लफ्रेंड बन करके उसने कितना बड़ा धोखा किया, ये बातें किसी से छुपी हुई नहीं है। लेकिन इस मामले के लगभग एक महीने, एक साल आठ महीने बीतने के बाद rhea चक्रवर्ती अब खुद को अलग दिखाने की कोशिश कर रही है और काफ़ी ज़्यादा सोशल मीडिया पे एक्टिव होकर के और वहाँ पे बोल्ड तस्वीरें पोस्ट कर रही हैं, शेयर कर रही है। और ये सारे काम उनके पीआर एजेंसियों के माध्यम से हो रहा है, क्योंकि rhea चक्रवर्ती अब ये चाहती हैं कि लोग पुराने दिनों को भूल जाएं, लोग सुशांत सिंह राजपूत को भूल जाएं और उन्हें देखते रहें, उनकी बोल्डनेस को देखते रहें, क्योंकि उसे अपने कैरियर बनाना है bollywood में। और bollywood में जब तक बोल्डनेस और नंगी तस्वीरें ये दिखाती नहीं है हीरोइनें, तब तक इनका कैरियर बनता नहीं है। तो इसीलिए rhea चक्रवर्ती अब फिर से उसी राह पे चल चुकी है। और मैं आपको बता दूं कि पिछला कुछ वक्त काफ़ी मुश्किलों भरा बीता rhea चक्रवर्ती का। ऐसे में वो बिल्कुल ही लाइमलाइट से दूर हो गई और उसके खिलाफ पूरे देश में, पूरे विश्व में निगेटिव बातें चलने लगी, जो कि उसके कैरियर के लिए काफ़ी बड़ा नुकसानदायक साबित हुआ। और सुशांत सिंह राजपूत मामले में कितने आरोप लगे और रोजाना rhea को ट्रोलिंग का सामना करना पड़ा। आखिरकार rhea ने सब कुछ बदलने का निर्णय लिया और सब कुछ भुला करके आगे बढ़ने की पूरी कोशिश कर रही है। ऐसे में rhea चक्रवर्ती सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव होने लगी। उसे ये लगा कि सोशल मीडिया ही एक ऐसा माध्यम है जहां से वो अपनी इमेज को फिर से बना सकती है और जिसके कारण उसने वहां पे अपनी बोल्डनेस की हदें तोड़ती हुई तस्वीरें पोस्ट करना शेयर कर दिया। और अभी जो एक तस्वीर आई है वो ब्लैक एंड वाइट तस्वीर है rhea चक्रवर्ती की, जिसमें वो बैकलेस टॉप पहन करके पोज दे रही हैं और इस लुक को काफ़ी ही अलग अंदाज में बनाया गया है ताकि लोगों की नज़र इस पे पड़े और उसे फिर से काम मिले। यहाँ तक कि उसने बालों को भी अलग तरीके से दिखाया है इस फोटो में और उसे कैप्शन लिखा है जो उसने इंस्टाग्राम पे जो ये तस्वीर पोस्ट की है जिसके बारे में मैं बात कर रहा हूँ, उसके कैश कैप्शन में उसने लिखा है कि किसी को यह समझना होगा कि बहादुरी का मतलब यह नहीं कि डर न लगे, बल्कि डर होने के बावजूद उससे आगे बढ़ने की ताकत है। खास बात तो यह है कि rhea ने इसके साथ बहुत दिलचस्प अंदाज में नई rhea बताते हुए rhea न्यू हैशटैग का इस्तेमाल किया है। वहीं rhea के फैंस इस फोटो को देख करके खुश हो रहे हैं, जबकि उसे एक बार फिर से ट्रोलिंग का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि rhea कुछ भी कर ले, कितना भी कर ले, आखिर गुनाहगार है तो आरोप तो लगेंगे ही। और rhea चक्रवर्ती के ऊपर जो आरोप लगे हैं उसे भुलाना इतना आसान नहीं है, वो तो पूरी ज़िंदगी के लिए लग चुके हैं। भले ही आप कुछ भी फ़ोटो शेयर करो, भले ही आप इंस्टाग्राम पे डालो, ट्विटर पे डालो, फेसबुक पे डालो, उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। लोगों के दिमाग में आपके प्रति जो एक अंदर एक बैठ गया है बात, वो कभी नहीं निकल सकता है। और आपने अगर धोखा दिया है तो उसकी सज़ा भी आप ज़रूर भुगतेंगे। जय हिंद, जय भारत।